Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us high.
One welcome to the new vlog. तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे से होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे। तो बस यहाँ पर मैंने कुछ न्यू स्टाइल क्रिएट किया था अबाया के साथ। तो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा। तो चलो करते हैं आज का vlog स्टार्ट। तो ये है मॉर्निंग का टाइम और ये है जुमेरात का दिन। तो जब मैंने अबाया की वीडियो आपसे शेयर की तब मैं गई थी अम्मी के घर पे, तब मैंने अबाया वेयर किया था। और मैं बहुत सी इंस्टाग्राम वीडियो देख रही हूँ कि जो नोज़ पीस होती है उसके ऊपर इस तरह से गूगल्स वेयर करते हैं तो बहुत अच्छा सा लुक आता है। फिर मैंने ऐसे ही नॉर्मल ट्राई किया था। और यहाँ पे मंगाई थी मैंने फ़िश। तो पहले मैं क्या करूँगी, फ़िश को अच्छे से भिगो दूँगी और उसके अंदर थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करके उसको ऐसे ही भिगने के लिए छोड़ दूँगी। तब तक मैं चपाती वगैरह बना लूँगी। और बस देखिए अभी 2024 भी लग गया है, 2023 निकल गया, 2024 आ गया और हमारा तो बस यही काम है Daily routine का। और मेरा जो जो काम है मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और दो दिन से ना मेरी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। vlog तो जैसे तैसे मैंने शूट कर भी लिया था, बट मैं वॉइस ओवरिंग नहीं कर पा रही थी क्योंकि ना जब तबीयत ख़राब होती है तो वॉइस ओवरिंग नहीं हो पाती थी। क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा हो गया था जुकाम, तो उससे क्या है ना मेरा जो आवाज़ है बहुत ज़्यादा बैठ गया था। और मैं जब वॉइस ओवरिंग करना स्टार्ट भी करती थी तो मुझे खांसी आ रही थी और नाक से पानी बह रहा था। ये सब मेरे साथ हो रहा था। और बस आज थोड़ा मुझे अच्छा लगा है क्योंकि मैंने जब ये vlog में भी आप देखोगे कि मैंने मेडिसिन वगैरह ली तो मुझे थोड़ा अच्छा फील हुआ है माशाल्लाह से। तो बस यहाँ पर देखिए लास्ट वाली जो चपाती है मैं बना रही थी, तो सोचा चलो इसका भी थोड़ा शूट कर लेती हूँ। और पहले ना मुझे चपाती बनाना बिल्कुल भी नहीं आता था, जैसे कि शादी के पहले। और फिर मैंने सीखी, मेरी मेड जो हमारे घर पे आते थे चपाती बनाते थे तो वो मुझे बहुत ज़्यादा डांटते भी थे और मैं इतनी उनकी डांट खा खा कर चपाती बनाना सीखी हूँ। और आज जब मैं चपाती बनाती हूँ तो मैं इतना खुश होती हूँ कि एक टाइम था कि जब मुझे कितनी दिक्कत आती थी चपाती बनाने में।
तो अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे घर का सारा काम मैंने कर दिया था और बस मुझे अब फ़िश फ्राई करना ही बाकी था। तो मैं ना क्या जब भी फ़िश को फ्राई करना होता है तब मैं ना ऐसे फ्राई करके रख नहीं देती, क्योंकि खाने के टाइम गर्मा गर्म ही फ्राई करी हुई फ़िश अच्छी लगती है। तो मैं खाने के आधा घंटा पहले ही उसको फ्राई करती हूँ, क्योंकि जब भी उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो बस यहाँ पर कुछ कपड़े आ गए थे मेरे हस्बैंड के प्रेस से, तो अपनी अपनी जगह पर सेट कर रही थी। तो हमारा तो बस यही डेली का काम होता रहता है। और कभी-कभी ना मैं सोचती हूँ कि काश मैं लड़का होती तो थोड़ी तो मेरी लाइफ डिफरेंट होती। मतलब लड़के होते हैं तो हमको ना हर जगह जाने की फ्रीडम होती है। जैसे कि हम शादी के पहले हमको कहीं जाना होता है तो अम्मी अब्बू की इजाज़त लेते हैं, और शादी के बाद हस्बैंड की इजाज़त लेनी पड़ती है। बट माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे हस्बैंड ना बहुत अच्छे हैं। कहीं आना जाना हो तो मुझे कभी भी रोक टोक नहीं करते हैं। बट फिर भी ना कभी ऐसा होता है कि जैसे कि अभी हम लड़का होते तो हम कभी किसी पे डिपेंड ना करते। जैसे कि शादी के पहले हमको अम्मी अब्बू के साथ ही हर जगह जाना होता है और शादी के बाद हमको हमारे हस्बैंड पे डिपेंड रहना होता है, कहीं घूमना हो, कहीं जाना हो तो वो लेकर जाए तभी हम जाएंगे। अगर हम लड़का होते तो I think हमारी लाइफ थोड़ी तो डिफरेंट होती। तो कभी-कभी मैं ऐसा सोचती हूँ कि आप लोग भी ऐसा सोचते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उसके बाद ये है रात के नौ बजे का टाइम और यहाँ पर मैंने इकरा के पापा को बोला था कि भाई थोड़े से चिप्स वगैरह भी लेते आना, क्योंकि ना विंटर में खाना हम लोग जल्दी खा लेते हैं। रात का खाना मानो कि हम नौ, साढ़े नौ, दस बजे के अंदर अंदर खा लेते हैं। तो बट ये जो ठंडी की रातें होती है ना, बहुत ही लंबी रातें होती है। तो जितना लेट नाइट तक हम लोग जागते हैं तो हमारा टम्मी ना कुछ खाने के लिए तड़फड़ता तो रहता ही है। तो यहाँ पर मेरे हस्बैंड लेकर आ गए थे सीज़र भी, और फिर मेरी तबीयत ख़राब थी जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पर मेडिसिन भी लेकर आ गए थे। तो मैंने ना मेडिकल से ही मंगा ली थी मेडिसिन। मेरी हिम्मत तो हुई नहीं कि मैं हॉस्पिटल जाऊँ, और हॉस्पिटल जाने के बाद क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा मेडिसिन मिल जाती है, वो खाना बहुत ही मतलब अजीब लगता है फिर। तो ये जो मेडिकल की मेडिसिन है ना, सिर्फ दो दिन मैंने खाई, दो भी नहीं, मैंने पूरा एक दिन, मतलब दो टाइम की थी तो मैंने पूरा एक दिन ही इसको लिया। तो मेरी पूरी बॉडी का पेन, मेरी सर्दी, मेरे जो नोज़ से पानी आ रहा था वो सारा अच्छा हो गया। अभी मैं वॉइस ओवरिंग कर रही हूँ तो आप मेरी वॉइस को नोट कर सकते हो, बिल्कुल भी सर्दी जैसा एहसास नहीं होता है। और मुझे इतनी कल ना, मुझे इतनी सर्दी थी, इतनी सर्दी मुझसे बोला भी नहीं जा रहा था। और मेरी नाक तो ऐसे बह रही थी कि जैसे कि कोई नदी बह रही हो, इतनी बुरी तरह से नाक कल बह रही थी मेरी। और कल तो मेरा पूरा दिन नाक को साफ़ करने में ही चला गया था सच में, क्योंकि सर्दी में यही होता है, पूरा दिन ऐसे नाक बहती रहती है, बहती रहती है, कोई काम करने का भी दिल नहीं करता है। और सच बात है, मतलब हमारी बॉडी में अगर जान है तो जहान है, और बस सेहत की आगे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकती। और उसके बाद ना गाइस, हमारे उनावा में कल बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ रही थी, तो कल ना ठंडी ठंडी हवाएं ऐसे आ रही थी कि जैसे मतलब पूछो ही मत। और कल मुझे वैसे ही बहुत तबीयत ख़राब थी और इतनी ज़्यादा कल ठंड थी, तो मेरे तो हाथ में ऐसे कोकड़ा हो गए थे पूरे हाथ। और मैंने मेरा जो हीटर पहले मंगाया था वो ही निकाला, उसको लगाया तो इतना रिलीफ मिला है गाइस। और थोड़ा भी मतलब ऐसा नहीं है कि पूरा रूम हीटअप हो गया था, बट रूम तो बड़ा है तो फिर थोड़ा सा ही हीटअप हुआ था। और इकरा को भी यहाँ पर मैंने इनर पिराया था और जो फ़्रॉक है वो स्वेटर का ही फ़्रॉक पहनाया था। बट ना बच्चों को ठंडी लगती ही नहीं है। बचपन में हमारे साथ भी यही होता था, जब हम बाहर खेलते थे तो ठंडी गर्मी का एहसास ही नहीं होता था, कब ठंडी लगे कब गर्मी लगे, ऐसा कोई मतलब फील ही नहीं होता था। बचपना बचपना होता है। और जब बड़े हो जाते हैं ना तभी हमारे इतने सारे चौंचले होते हैं कि भाई ठंडी लग रही है, गर्मी लग रही है, बारिश है, बाहर मत जाओ, ये मत करो, वो मत करो। और मुझे तो इतनी ठंडी लग रही थी कि पूरा दिन मैंने वुलन ट्रैक सूट ही पहना हुआ था, रात से लेके पूरा दिन। और यहाँ पर बस मैं इकरा का जो दूध होता है रोज़ मैं गर्म करती हूँ, मतलब हमारे पूरे घर के लिए, तो बस यही मैं गर्म कर रही थी और बहुत ज़्यादा ठंडी थी सच में। और फिर यहाँ पर मेरे हस्बैंड लेके आ गए थे ग्रीन तंदूरी टिक्का और तंदूरी, क्योंकि मैंने तो सिर्फ फ़िश ही फ्राई किया था। तो फिर उन्होंने बोला कि चलो मैं कुछ खाने पीने का लेकर आता हूँ। और ठंडी में ना सच में ये चीज़ें मिल जाती है तो इतना सुकून मिलता है ना। बस मुझे तो ऐसा होता है कि ठंडी में बस यही चीज़ें मैं खाती रहूँ। तो बस आज का vlog यहाँ पर एंड करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।